हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है Reet Designs में। तो आज हम बनाएंगे स्लीव का बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो आप इस डिज़ाइन को अपनी पार्टी वेयर कुर्ती या सिंपल कुर्ती किसी पे भी बना सकते हो। बहुत ही ब्यूटीफुल ये रेडी होने वाला है। तो सबसे पहले मैंने फैब्रिक से ये दो इंच चौड़ी पट्टी कट की है। इसको हम ऐसे फोल्ड करके यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। लगभग आधे पौने इंच पे हमें सिलाई लगानी है। तो इसको हम एक साइड से बंद कर लेंगे ऐसे, और अब हमने इसको फ्लिप कर लेना है, यानी कि पलट लेना है। आप किसी भी सिलाई की मदद से इसको पलट लीजिए। तो इसको हम ऐसे फ्लिप कर लेंगे। तो ये हमारे पास लगभग पौना इंच के करीब चौड़ी पट्टी रेडी हो जाएगी। इसको अब हमने प्रेस कर लेना है। तो ये देखिए, पट्टी मैंने पलट भी ली है और इसको अच्छे से प्रेस भी कर लिया है। देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है ना। तो सारी पट्टियां मैंने ऐसे ही रेडी कर ली हैं। तो इन पट्टियों को स्टिच करने के लिए मैंने ये न्यूज़पेपर का एक पीस लिया है, जिसको जिस पे मैंने लगभग डेढ़ इंच चौड़ी मार्किंग भी की है। ये देखिए, तो ये मार्किंग आपको दिखाई दे रही होगी। तो चलिए अब हम इन पट्टियों को इस पे स्टिच करते हैं। तो ये सारी पट्टियों से हम ढाई ढाई इंच के पीसेस कट कर लेंगे। इस तरीके से आप रख के देख लीजिए, और यहाँ पे बिल्कुल इसी के बराबर आपने सारे पीसेस कट कर लेने हैं। तो ऐसे हमने सारे पीसेस कट कर लिए हैं। अब हम इसको अपनी मार्किंग के ऊपर रखते हुए स्टिच कर लेंगे। ऐसे पहले एक तरफ से कर लेते हैं। तो हमने पट्टियों के बीच में आधे आधे इंच का गैप देना है। इस तरीके से गैप लेते हुए आप सारी पट्टियों को स्टिच कर लीजिए। तो ये देखिए, मैंने पट्टियों को दोनों तरफ से स्टिच कर लिया है। अब हम इसको अपनी स्लीव पे स्टिच करेंगे। तो स्लीव पे स्टिच करने से पहले आप दोनों तरफ से इसको इक्वल कर लीजिए। तो ये मेरी स्लीव है, ये ब्रॉकेट सिल्क का फैब्रिक है और ये इसकी मोरी वाली साइड है। अब हमने क्या करना है, न्यूज़पेपर को ऐसे इसके ऊपर उल्टा करके रखेंगे। ये देखिए, मैंने दोनों तरफ से इसको इक्वली कट कर लिया है और अब हम इसको ऐसे करके रखेंगे न्यूज़पेपर को इसके ऊपर, और ठीक उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगा देंगे जो हमने पट्टियों को स्टिच करते हुए चलाई है। तो यहाँ पे हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसको ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे और यहाँ पे एक किनारी की सिलाई लगा देंगे।
तो यहाँ पे हमने किनारे की सिलाई लगा ली है। अब हमने इसके आगे नीचे बॉर्डर स्टिच करना है, तो चलिए उसको भी स्टिच कर लेते हैं। तो हम सेम फैब्रिक का ही नीचे बॉर्डर स्टिच करेंगे और अब हम क्या करेंगे, स्लीव को हम उल्टा करके रख लेंगे। तो मैंने ये बॉर्डर के लिए लगभग छः इंच चौड़ा फैब्रिक लिया है और लंबाई में मैंने उतना ही लिया जितनी हमारी स्लीव की मोहरी है। तो इस फैब्रिक को हम सीधा करके रखेंगे और स्लीव को ऐसे इसके ऊपर उल्टा करके इस तरीके से, और यहाँ पे उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगा देंगे जिससे हमने पट्टियों को स्टिच किया है। तो ये सिलाई भी हमारी लग चुकी है। अब हम स्लीव को सीधा कर लेते हैं। तो सीधा करने के बाद ये ऐसे आ जाएगा। अब हम यहाँ पे भी एक किनारे की सिलाई लगा देंगे। तो हम न्यूज़पेपर को नीचे से निकाल देंगे। किनारे की सिलाई लगाने के बाद ही आप न्यूज़पेपर को नीचे से फाड़ें। तो न्यूज़पेपर को हमने नीचे से निकाल दिया है। अब हमने नीचे की तरफ ट्रायंगल स्टिच करने हैं, समोसा ट्रायंगल्स। तो ऐसे मैंने ब्लू कलर के फैब्रिक से दो इंच चौड़ा और दो इंच ही लंबा फैब्रिक कट किया है और इसको सबसे पहले हम ऐसे फोल्ड करेंगे इस तरीके से, उसके बाद ऐसे। तो इसको हमने ऐसे ट्रायंगल बना लेना है और इसको प्रेस कर लेना है। ये देखिए मैंने कितने सारे ट्रायंगल्स पहले से ही बना के रखे हैं। तो इसको हमने पहले ऐसे और फिर उसके बाद ऐसे, और इसकी पंखुड़ी सी बना लेनी है हमें। और यहाँ पे एक सिलाई लगा लेंगे रफ स्टिच ताकि ये खुले ना। तो ऐसे सारे ट्रायंगल्स हमने रेडी कर लिए हैं। अब हम इसको अपनी स्लीव पे स्टिच करेंगे। तो ऐसे मैंने यहाँ से तीन इंच पे मार्क कर लिया है और इसी मार्किंग के ऊपर हमें ये ट्रायंगल स्टिच करने हैं। तो ये इसकी सीधी साइड है, इसको हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे स्लीव की सीधी साइड की तरफ। तो हमने गैप उतना ही लेना है जितना हमने इन पट्टियों के बीच में लिया है। तो ऐसे स्टिच करने से ये जो हमारे ट्रायंगल्स हैं गुम हो जाएंगे नीचे से और फिनिशिंग भी बहुत ही अच्छी आएगी। तो ऐसे सारे ट्रायंगल्स हमने स्टिच कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, ये जो नीचे वाला फैब्रिक है इसको इस तरीके से इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ पे बिल्कुल किनारे की सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे सिलाई लग चुकी है। अब हम इसको ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे और ट्रायंगल बाहर की तरफ ऐसे निकाल लेंगे ऐसे, और पीछे से हम इसको तुरपाई करवा देंगे। तो ऐसे ट्रायंगल्स को बाहर की तरफ निकालते हुए यहाँ पे हम किनारे की सिलाई लगा देंगे।
तो ये एक फुल स्लीव डिज़ाइन है। 22 इंचेस हमारी फुल स्लीव की लेंथ होती है। जितना भी हमारा ये आगे बॉर्डर रेडी हुआ है, उतनी आपने स्लीव की लेंथ कम कट करनी है। तो ऐसे हमारा ये ब्यूटीफुल स्लीव डिज़ाइन रेडी हो गया है। अब हमने क्या करना है, इन ट्रायंगल्स के ऊपर इस तरीके से गोल्डन कलर के स्टोन लगा देंगे। बिल्कुल सेंटर में हमने लगाने हैं ऐसे। ये जब सूख जाती है तो बिल्कुल भी दिखाई नहीं देती। आप अपने फैब्रिक के अकॉर्डिंग कोई भी मैचिंग स्टोन इस पे लगा सकते हो। मेरे फैब्रिक के अंदर गोल्डन कलर का था, क्योंकि ये ब्रॉकेट सिल्क है तो मैं गोल्डन कलर के लगा रही हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये स्टोन सूख भी चुके हैं और मैंने इसको स्टिच भी कर लिया है, अपनी कुर्ती पे भी चढ़ा लिया है। तो पहनने के बाद ये ऐसे आ जाएगी। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.